गंगा में सैकडो लाशे तैर रही हैं, उत्रा रही हैं। गंगा मा का बेटा कहा हैं। पूछिए ऐसा क्या हुआ है कि न शफ के लिए वाहन पा रहे हैं, न शम्षान पर लकड़ी इंदन और जग़ पा रहे हैं। आखिर किस गलती की सजा भुगत रहे हैं ये गंगा किनारे के लोग जो आज खून के आसू बाहा रहे हैं। आपको भी कहीं ढूंडे नहीं पा रहे हैं। उतार फेक रही हैं। कभी इरिक्षा में जाते दिख जा रही हैं तो कभी साइकल पर लटकी दिख जा रही हैं। मीडिया मैनेज करने वाली सरकार, मेडिकल विभाग मैनेज करने वाली सरकार लाशो को मैनेज नहीं कर पा रही हैं। तभी तो विपक्षी नेता जब पूछ रहे हैं यूपी बिहार की सरकारों से सवाल तो योगी और नितीश नजरे चुरा रहे हैं। यूपी के पूर्व मुखे मंतरी अखलेश यादव ने कहा, गंगा में तैरती उतराती हुई ये लाशे, महस आकड़ा नहीं है, ये किसी के पिता है, मा है, भाई और बहन है, ये मंजर आपको अंदर तक जगजोर दे रहा है। उस सरकार की जवाब देई तै होनी चाहिए, जो अपने लोगों की मदद करने में बुरी तरह से नाकाम हो चुकी है। फैकने पर मजबूर हैं, लोगों की ये मजबूरी लोगों का ये दुखदर देखकर पूरी दुनिया का दिल पसीच जा रहा है, मगर योगी हो, नितीश मोदी हो या शाह, अपनी गलतियों पर परदा डाल दे रहे हैं, ऑक्सिजन मांगने वालों पर केस लाग देते हैं, एमबिलेंस मांगने वालों को जेल में डाल देते हैं और जिम्मेदारी पूछो तो गायब हो जाते हैं, इसलिए हम फिर से सवाल उठा रहे हैं, बार बार वही सवाल दोहरा रहे हैं, गंगा पुत्र नरेंदर मोदी कहा हैं, शहा नितीश और योगी हो, अपनी गलतियों